Welcome to Lucky Exam YouTube channel. आज हम लोग Chemistry का Last Part देखेंगे और साथ में 5-6 क्वेश्चन जो SSC CGL 2016 में पूछा गया था, जो डिफेंस या फिर स्पेस से रिलेटेड क्वेश्चन थे, उसे भी करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा क्वेश्चन नंबर 81 है, Limestone is a raw material used by which industry? तो इसका आंसर हो जाएगा सीमेंट। निम्नलिखित में से किस उद्योग द्वारा चूने का प्रयोग कच्चे माल के रूप में किया जाता है? तो ये सीमेंट है जिसका प्रयोग कच्चे माल के रूप में किया जाता है। Question number 82, atomic number of an atom gives the number of which of the following? तो इसका आंसर हो जाएगा प्रोटॉन्स। किसी परमाणु की परमाणविक संख्या से निम्नलिखित में से किसकी संख्या का पता चलता है? तो ये प्रोटॉन का पता चलता है। Question number 83, which of the following is a study of fossils? तो इसका आंसर हो जाएगा पेलियोन्टोलॉजी। जीवाश्म के अध्ययन को क्या कहते हैं? तो ये जीवाश्म विज्ञान है। Question number 84, chemical properties of isotopes must be same. Isotope के रासायनिक गुण समान होने चाहिए। Question number 85, sour taste of lemon is due to the presence of which of the following? तो इसका आंसर हो जाएगा साइट्रिक एसिड। नींबू का खट्टा स्वाद किसकी मौजूदगी के कारण होता है? तो ये साइट्रिक एसिड के मौजूदगी के कारण होता है। Question number 86, glycol is used to manufacture which of the following? तो इसका आंसर हो जाएगा टेरिलीन। ग्लाइकोल का प्रयोग किसके निर्माण में किया जाता है? तो ये टेरिलीन के निर्माण में किया जाता है। Question number 87, which of the following green house gases has the greatest heat trapping ability? तो इसका आंसर हो जाएगा क्लोरोफ्लोरोकार्बन। निम्नलिखित में से किस ग्रीन हाउस गैस में सर्वाधिक ऊष्मारोधी क्षमता होती है? तो ये क्लोरोफ्लोरोकार्बन है जिसमें सर्वाधिक ऊष्मारोधी क्षमता होती है। Question number 88, diamond does not conduct electricity because? तो इसका आंसर हो जाएगा no free electrons are present in it. हीरा विद्युत प्रभावित नहीं करता है क्योंकि इसमें कोई स्वतंत्र इलेक्ट्रॉन नहीं होता है। Question number 89, what are aldehydes? तो इसका आंसर हो जाएगा स्ट्रॉन्ग रिड्यूसिंग एजेंट्स। एल्डिहाइड एक प्रबल लघुकारी एजेंट है। Question number 90, during fermentation of sugar the compound which is always formed is? तो इसका आंसर हो जाएगा इथाइल अल्कोहल। शक्कर के किण्वन के दौरान कौन सा यौगिक हमेशा बनता है? तो ये इथाइल अल्कोहल है जो हमेशा बनता है। Question number 91, removal of carbon particles from air involves the principle of electrophoresis.
वायु में से कार्बन के कण निकालने के लिए कौन से सिद्धांत का प्रयोग किया जाता है? तो ये वैद्युत कण संचालन का प्रयोग किया जाता है। Question number 92, which of the following acts as best absorbent? तो इसका आंसर हो जाएगा एक्टिवेटेड कोकोनट चारकोल। निम्नलिखित में से कौन सा सबसे अच्छा अधिशोषक है? तो ये सक्रियित नारियल काष्ठ कोयला है। Question number 93, which one of the following is commonly used for pulp bleaching in the paper industry? तो इसका आंसर हो जाएगा हाइड्रोजन पेरोक्साइड। कागज उद्योग में लुगदी को रंगहीन करने के लिए निम्नलिखित में से सामान्यतः किसका प्रयोग किया जाता है? तो ये हाइड्रोजन पेरोक्साइड का प्रयोग किया जाता है। Question number 94, the molecular mass of a gas is. तो इसका आंसर हो जाएगा ट्वाइस it vapour pressure. किसी गैस का आणविक द्रव्यमान उसके वाष्प दाब से दुगुना होता है। Question number 95, brown stains in vessels and clothes indicate the presence of high quantities of manganese in water. बर्तनों द्वारा कपड़ों पर बादामी धब्बे पानी में डैश की अत्यधिक मात्रा के संकेतक हैं। मैंगनीज की अत्यधिक मात्रा के संकेतक हैं। Question number 96, at room temperature the metal that remains liquid is. तो इसका आंसर हो जाएगा मरकरी। कमरे के ताप पर कौन सी धातु तरल अवस्था में बनी रहती है? तो ये पारद है जो तरल अवस्था में बनी रहती है कमरे के ताप पर। Question number 97, which is known as carbolic acid? तो इसका आंसर हो जाएगा फिनॉल। निम्नलिखित में कौन कार्बोलिक अम्ल के नाम से जाना जाता है? तो ये फिनॉल है जो कार्बोलिक अम्ल के नाम से जाना जाता है। Question number 98, which of the following is used as non stick coating for cooking utensils? तो इसका आंसर हो जाएगा टेफ्लॉन। खाना बनाने वाले बर्तनों में निम्नलिखित में से क्या नॉन स्टिक कोटिंग के लिए प्रयोग किया जाता है? तो ये टेफ्लॉन है जिसका प्रयोग किया जाता है। Question number 99, particulates remaining suspended in air indefinitely and transported by wind currents are called. तो इसका आंसर हो जाएगा एरोसोल्स। कणों जो अनिश्चित काल तक वायु में निलंबित रहती है और वायु प्रवाह द्वारा अंतरित होती है क्या कहलाती है? तो ये एरोसोल कहलाती है। Question number 100, the least preferred technique in the disposal of municipal solid waste is. तो इसका आंसर हो जाएगा ब्रिकेटिंग। नगर पालिका द्वारा ठोस अपशिष्ट पदार्थ निपटाने की तकनीक जो सबसे कम पसंद की जाती है उसे बैरिकेटिंग कहते हैं। Question number 101, which of the following gases is known as laughing gas? तो इसका आंसर हो जाएगा नाइट्रस ऑक्साइड। निम्नलिखित में से कौन सी गैस को हास्य गैस कहते हैं? तो ये नाइट्रस ऑक्साइड है।
Question number 102, the solid waste is also known as. तो ये स्लज है। सॉलिड वेस्ट निम्नलिखित में से और किस नाम से जानी जाती है? तो ये स्लज के नाम से जाना जाता है। Question number 104, in water treatment plant use of chloramines ensures disinfection. जल उपचार संयंत्र में क्लोरामाइंस के प्रयोग से क्या सुनिश्चित किया जाता है? तो ये विसंक्रमण को सुनिश्चित किया जाता है। Question number 105, which method will be employed to test the hardness of water? तो इसका आंसर हो जाएगा formation of lather with soap. पानी की कठोरता की जांच करने के लिए किस विधि का प्रयोग किया जाता है? तो साबुन से झाग बनाने का प्रयोग किया जाता है पानी की कठोरता की जांच करने के लिए। Question number 106, of the following commonly used materials the one that is not an alloy is. तो इसका आंसर हो जाएगा कॉपर। सामान्यतः प्रयुक्त होने वाले निम्नलिखित पदार्थों में से कौन सा मिश्र धातु नहीं है? तो ये तांबा है जो मिश्र धातु नहीं है। Question number 108, bronze is an alloy of copper and tin. कांसा किसकी मिश्र धातु है? तो ये तांबा और टीन की मिश्र धातु है। Question number 109, which of the following has pH value 7? तो ये प्योर वाटर है। निम्नलिखित में से किसका pH मान 7 होता है? तो ये शुद्ध जल का pH मान 7 होता है। अब हम लोग मिसलेनियस साइंस का क्वेश्चन आंसर करेंगे जो SSC CGL 2016 में पूछा गया था। तो चलिए देखते हैं आज का हमारा क्वेश्चन नंबर 1 है, which of the following was India's first interplanetary mission? तो इसका आंसर हो जाएगा मंगलयान मिशन। निम्नलिखित में से कौन सा भारत का पहला इंटरप्लानेटरी मिशन था? तो ये मंगलयान मिशन था जो भारत का पहला इंटरप्लानेटरी मिशन था। Question number 2, the space shuttle which took Sunita Williams beyond earth was. तो ये डिस्कवरी था। जिस स्पेस शटल से सुनीता विलियम्स पृथ्वी से परे गई थी उसका क्या नाम था? तो उसका नाम डिस्कवरी था। Question number 3, Sunita Williams is a क्या है? तो आंसर एस्ट्रोनॉट। सुनीता विलियम्स एक अंतरिक्ष यात्री है। Question number 4, Indian Army's school of artillery is located at. तो इसका आंसर हो जाएगा देवलाली। भारतीय सेना का तोपखाना विद्यालय स्कूल ऑफ आर्टिलरी कहाँ स्थित है? तो ये देवलाली में स्थित है। Question number 5, the first commercial civilian aircraft developed by India is. तो इसका आंसर हो जाएगा सारस। भारत द्वारा विकसित प्रथम वाणिज्यिक असैनिक वायुयान कौन सा है? तो ये सारस है। Question number 6, match list 1 with list 2। तो ये है सारस। सारस एक मल्टीपर्पज सिविल एयरक्राफ्ट है। भीष्म क्या है? भीष्म एक बैटल टैंक है जो T-90 के कैटेगरी में आता है। ब्रह्मोस क्या है? ये एक प्रकार का मिसाइल है। INSAT-3C क्या है? एक सैटेलाइट है। तो इसका आंसर हो जाएगा 4।
तो दोस्तों ये था हमारा Chemistry का Last Part. अब हमारा नेक्स्ट टॉपिक होगा कंप्यूटर एंड IT से रिलेटेड, जो SSC CGL 2016 में पूछा गया था, तो कृपया उसे भी जरूर देखें। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया और आपको लगता है कि आपने कुछ सीखा है तो please like, share and subscribe जरूर करें।